नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। मैं हूं तृप्ति। सोशल मीडिया पर इस समय एक क्लब हाउस चैट लीक होकर वायरल हो रही है, जिसमें देश के लुटियन पत्रकारों का झुंड जो खुद को निष्पक्ष बताने का ढोंग करता है, वो टीएमसी के रणनीतिकार Prashant Kishore के साथ एक गुप्त मीटिंग कर रहा है, जिसे सुनकर ऐसा लगता है कि इसमें निष्पक्ष तो Prashant Kishore हैं, जो पश्चिम बंगाल में बीजेपी की जमीनी हकीकत को सच्चाई के साथ बयां कर रहे थे और बता रहे थे कि बंगाल में बीजेपी की लहर है। बाकी सारे लुटियन और लिबरल जो खुद को पत्रकार कहते हैं, वो टीएमसी के पन्ना प्रमुख की तरह टीएमसी के लिए रणनीति बना रहे हैं, जिससे ये भी साफ हो जाता है कि निष्पक्षता का ढोंग करने वाले लुटियन पत्रकारों को इस बात की चिंता खाई जा रही है कि पश्चिम बंगाल में Mamata Banerjee को मोदी से मिल रही कड़ी टक्कर कहीं खेला ना कर दे। सवाल ये भी है कि आखिर बीच चुनाव में जब तीन चरणों की वोटिंग हो चुकी थी, तब इन लिबरल लुटियन पत्रकारों को टीएमसी के चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishore के साथ गुप्त मीटिंग करने की क्या जरूरत थी। आपको बता दूं कि ये कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी जिसमें पत्रकार जनता को बताने के लिए सवाल पूछते हैं। ये एक सीक्रेट मीटिंग थी जिसमें सिलेक्टिव पत्रकार जो खुद को मोदी विरोधी बताकर निष्पक्ष बताते हैं, वो टीएमसी के चुनावी रणनीतिकार से खास बातचीत कर रहे थे। इनमें से कई तो पश्चिम बंगाल में ग्राउंड रिपोर्टिंग भी करने गए थे और कई Twitter पर इन्फ्लुएंसर बनके ट्वीट करते रहते हैं। लेकिन इस बातचीत को सुनकर न सिर्फ इनकी निष्पक्षता बल्कि विपक्षी पार्टियों के लिए कार्यकर्ता की तरह काम करने की रणनीति भी खुलकर सामने आ गई है। ये वही लोग हैं जो गोदी मीडिया का स्टैंप लेकर घूमते हैं और मोदी या बीजेपी के पक्ष में बोलने वालों पर झट से ठप्पा लगा देते हैं, लेकिन ये खुद विपक्ष के मोहरे की तरह काम करते हैं और वो भी छुपकर। इस मीटिंग में पिछले सात साल से डर के माहौल में रह रहे रवीश कुमार भी हैं, जिनके बचकाने सवाल सुनकर आप सर पीट लेंगे और समझ जाएंगे कि माहौल डर का नहीं बल्कि मोदी का है। इसमें रोहिणी सिंह, आरफा खानम, स्वाति चतुर्वेदी जैसे खुद को लिबरल पत्रकार कहने वाले तथाकथित पत्रकार हैं। इस खास मीटिंग के लिए इन लिबरल पत्रकारों ने अपने गैंग को नाम दिया था ब्राइट विंग। इस ब्राइट विंग के पत्रकार कितने ब्राइट सवाल पूछ रहे थे, पहले उसका एक नमूना देख लीजिए। प्रधानमंत्री मोदी से दो हज़ार उन्नीस के आम चुनाव के दौरान एक्टर अक्षय कुमार ने इंटरव्यू लिया था, जिसमें अक्षय कुमार, जो कि पत्रकार नहीं हैं, उन्होंने मोदी जी से पूछा था कि आप आम कैसे खाते हैं। इस सवाल को इसी क्लब हाउस के कथित लिबरल पत्रकार पत्रकारिता का मजाक बताकर आज तक ट्रोल करते हैं। लेकिन इस क्लब हाउस से एक कथित तौर पर बुद्धिजीवी महिला पत्रकार ने जो सवाल पूछा वो पत्रकारिता के इतिहास में सुनहरे अक्षरों में दर्ज किया जाएगा।
Mamata Banerjee के चुनावी रणनीतिकार से इन्होंने एक गंभीर सवाल पूछा कि ममता जी इतनी चुनावी रैली करती हैं, हेलीकॉप्टर से एक जगह से दूसरी जगह जाती हैं, तो वो वॉशरूम कब जाती हैं?
नहीं, क्योंकि मैं जो देख रही हूँ वहां पे, वो हेलीकॉप्टर से उतरती हैं, वो स्टेज पर जाती हैं, वो वहां पर कम से कम एक घंटा बोलती हैं, फिर वो हेलीकॉप्टर पर चढ़ जाती है, फिर वो दूसरी जगह पे जाती हैं, फिर वहां पे उतरती हैं। When is she going to the washroom? When is she going for herself? I mean, मेरा ये सवाल है क्योंकि मैं तब से सोच रही हूँ कि हम लोग जाते हैं, हमको ही दो घंटे के अंदर इतने हीट है, इतना हम पानी पी रहे हैं, हमको कहीं ना कहीं जाना होता है। I never seen her taking any breaks उस बीच में।
Am I expected to answer?
शायद इस सवाल को सुनकर ही Prashant Kishor समझ गए होंगे कि वो कितने समझदार पत्रकारों के बीच में हैं। ये तो बस चापलूसी का नमूना है। इस मीटिंग में तो लिबरल कबाल पत्रकारों का गिरोह टी एम सी के कार्यकर्ताओं की तरह टी एम सी के रणनीतिकार Prashant Kishore के साथ मिलकर एक तरह से Mamata Banerjee को जिताने की स्ट्रैटेजी पर चर्चा करता दिख रहा है, वो भी गुप्त मीटिंग में। आप सुनिए कि कैसे मोदी को गाली देकर खुद को निष्पक्ष पत्रकार साबित करने की कोशिश में लगे इन लुटियन पत्रकारों के अरमानों पर Prashant Kishore ने घड़े भर भर कर पानी फेर दिया। पहले आपको बता दूं कि ये मीटिंग कैसे लीक हुई। दरअसल ये मीटिंग एक ऐप पर हुई थी जिसका नाम है क्लब हाउस। इसमें ऑडियो कॉन्फ्रेंस की जाती है और इस ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग को रिकॉर्ड करने की सुविधा नहीं होती, यानी लाइव चैट के बाद बात खत्म। लेकिन बुद्धिजीवियों का ये झुंड मॉडरेट प्राइवेट सेटिंग चेंज करना भूल गए और इस मीटिंग में शामिल होने वालों को ये भरोसा भी हो गया कि जो वो चर्चा कर रहे हैं वो बाहर लीक नहीं होगी, तो सबने अपने इरादे खुलकर जाहिर किए। लेकिन इस गुप्त मीटिंग में हुई चैट को संभवतः किसी दूसरे फोन से लाइव रिकॉर्ड करके लीक कर दिया गया और चुनावी मौसम में बीजेपी इसका भरपूर फायदा भी उठा रही है। बीजेपी के कई नेता इस चैट को ट्वीट कर रहे हैं, जिससे लोगों को पश्चिम बंगाल और लिबरल लुटियन पत्रकारों दोनों की असलियत का पता चले। पहली क्लिप सुनिए, लगभग एक मिनट की इस क्लिप में Prashant Kishore कहते हैं कि हम हमें ये स्वीकार करने की जरूरत है कि पिछले बीस साल से सब कुछ अल्पसंख्यकों को खुश करने के लिए किया जा रहा है और बंगाल में एक फलसफा रहा है कि जिस किसी को भी मुसलमान वोट देते हैं सरकार वही बनाएगा। इससे हिंदू नाराज थे, चाहे कांग्रेस रही हो, लेफ्ट या भाजपा, सब मुस्लिम वोट के लिए प्रयास करते रहे हैं। पहली बार हिंदू को लग रहा है कि हमारी भी पूछ हो रही है और आप और मैं इससे इनकार नहीं कर सकते।
जो मे, मेजर जो प्रॉब्लम है which we have to accept कि ट्वेंटी ईयर्स से there has been blatant effort and everything has been done to appease the minority. अब आप बंगाल को उठाकर देख लीजिए, पॉलिटिक्स का यहाँ एक लाइन का सिंपल फलसफा ये रहा है कि जिसको मुसलमान वोट करेगा वो सरकार बनाएगा।
तो पूरी जो पॉलिटिकल इकोसिस्टम रही है, वो चाहे कांग्रेस की रही हो, लेफ्ट की रही हो, दीदी की रही है, वो सब और सब मुस्लिम वोट को लेने के लिए उस उस तरह उस तरह से सोच उनकी रही है। पहली बार हिंदुओं को ऐसा लग रहा है कि अच्छा भैया हमको भी तो कोई पूछ रहा है। ऐसा नहीं है कि एकदम से सोसाइटी ही गलत है, कहीं ना कहीं there is some element which B J P is exploiting, and that element is coming from the blatant misuse of uh, minority politics by some of these parties. तो आप उससे हम हम और आप इनकार नहीं कर सकते हैं।
Uh, Prashant, I'm sorry to interrupt you. May, may I please request everyone who's not speaking to switch off their mics? I mean, you can put your
Prashant Kishor ने इतनी बड़ी बात बोली कि बीस साल से मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति हो रही है और हिंदू इससे नाराज हैं, और सो कॉल्ड निष्पक्ष पत्रकारों का गैंग खामोश रहा, क्योंकि ये जानते हैं कि पिछले बीस साल से कांग्रेस, लेफ्ट और बाकी पार्टियां मुस्लिमों के वोट के लिए काम करती हैं। लेकिन आपको इनमें से एक भी पत्रकार कभी इस तुष्टिकरण के खिलाफ बोलता या लिखता नहीं दिखाई दिया होगा और ना ही कभी दिखाई देगा, क्योंकि ये इनके एजेंडे को सूट नहीं करता। ये वही पत्रकार हैं जो मुस्लिम लिंचिंग पर रुदाली की तरह रोने लगते हैं, लेकिन ब्लास्फेमी के नाम पर जब कमलेश तिवारी जैसे हिंदुओं की हत्या होती है तो ये बिलों में घुस जाते हैं। खैर, ये एक लंबा और दूसरा विषय है। अब आप खुद समझ लीजिए कि क्यों ये लोग हिंदुओं के अधिकारों या उनके साथ हुए अत्याचारों पर चुप रहते हैं। इनकी ये चुप्पी किस पार्टी के लिए फायदेमंद साबित हो सकती है वो आप समझ सकते हैं। वैसे आपको बता दूं कि इसमें एक महिला पत्रकार ने Prashant Kishor से यह भी पूछा था कि बंगाल का युवा मोदी की तरफ क्यों जा रहा है, क्या हम हम उन्हें बता नहीं सकते कि देश में बेरोजगारी बढ़ रही है? क्या बंगाली लोगों को मोदी की हिंदी भाषा समझ में आती है? मतलब ऐसे सवाल जो टी एम सी के कार्यकर्ताओं ने अगर पूछ लिए होते चुनाव से पहले तो शायद पार्टी थोड़ी और बेहतर स्थिति में होती, लेकिन इन लिबरल पत्रकारों ने टी एम सी कार्यकर्ताओं की तरह सवाल पूछकर उस कमी को पूरा करने की भरपूर कोशिश की। शायद इसका इस्तेमाल वो आगे चुनाव में करें, जिससे वो अपनी पत्रकारिता की स्ट्रेटेजी शायद सेट कर रहे हों। अब एक और वायरल क्लिप को सुनिए जिसमें एक पत्रकार पूछती हैं कि मोदी बंगाल में इतने पॉपुलर क्यों हैं, तो वहीं डर के माहौल में जी रहे ब्लैक स्क्रीन पत्रकार भी बीच में कूद पड़ते हैं, जो राज्य के चुनाव में केंद्र सरकार को लेकर एंटी इनकम्बेंसी ना होने पर परेशान हैं। वो कुंठित सी आवाज में बचकाना सा सवाल पूछते हैं कि इतना मैसिव इकोनॉमिक क्राइसिस होने के बाद भी मोदी के खिलाफ लोग बंगाल में क्यों नहीं हैं। मतलब तकलीफ देखिए इनकी कि दस साल से जहां टी एम सी राज कर रही है वहां ये चाहते हैं कि एंटी इनकम्बेंसी ममता के खिलाफ नहीं बल्कि बंगाल में कभी सत्ता में ना रही बी जे पी के खिलाफ हो। Prashant Kishor ने तो मोदी को सिर्फ बंगाल में ही नहीं बल्कि पूरे देश में कल्ट बता दिया और करेले पर नीम चढ़ी बात ये तक कह दी कि देश के कई लोग तो मोदी में भगवान देखते हैं।
Why is Modi so popular in West Bengal? I mean, is it only because of polarization and that they identify him as a, you know, a pro?
नहीं देखिए, वो तो एक पूरे पूरे country
What is it? Because it's not like they haven't seen, you know, the performance uh, both in central politics and in state politics where B J P has been in power. So what is it that is drawing West Bengal to him?
Exactly Prashant, इसी से एक, एक जुड़ा हुआ सवाल ये भी है कि एंटी इनकम्बेंसी इतना मैसिव इकोनॉमिक क्राइसिस में भी मोदी के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी नहीं है।
नहीं है जी, क्योंकि मोदी, जहां एक चीज आप देखें कि बंगाल में मोदी इज, पहले तो एक बात है कि मोदी का एक कल्ट है जो कि बन गया है पूरे देश में, जो कि the degree could very, लेकिन दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट ऐसे लोग हैं जिसको मोदी में भगवान दिखता है, चाहे सही दिखे गलत दिखे वो एक अलग बहस का मुद्दा हो सकता है। स्पेशली जो यहाँ हिंदी भाषी है वो मोदी का सपोर्ट का कोर बेस है, कोर है। प्लस जो एंटी इनकम्बेंसी है वो स्टेट गवर्नमेंट के खिलाफ है, सेंटर के खिलाफ है नहीं। और मोदी है पॉपुलर यहाँ, काफी पॉपुलर है। अगर आप लीडर का हम लोग सर्वे कर रहे हैं तो Modi and Mamata are equally popular, which is a very big thing. Modi is very popular. यहाँ पे मोदी पॉपुलर इसलिए भी है, आप देखिए बंगाल ने बीजेपी का स्वाद अभी चखा नहीं है, तो वो एक फैक्टर है कि तीस साल पैंतीस साल से जो लोगों ने नहीं देखा है तो उनको लग रहा है कि बीजेपी कुछ ऐसा चीज है, कुछ ऐसा कर देगी जिस जो कि हम लोगों को पहले अभी तक नहीं मिला है। तो वो लड्डू जो टेस्ट नहीं किया है वो वाली बात है कि उसको टेस्ट करना चाहते हैं, उसको लोग जाकर देखना समझना चाह रहे हैं, वो एक फैक्टर है। मोदी की मीटिंग्स में भीड़ आ रही है, उसका एक कारण ये कि मोबिलाइजेशन भी बड़े स्तर पे होता है, प्लस मोदी पॉपुलर भी है, इस, इसमें कोई दो मत नहीं है। तृणमूल के खिलाफ गुस्सा है, वो एक फैक्टर है, पोलराइजेशन है, वो एक फैक्टर है, और मोदी की पॉपुलैरिटी है, ये तीनों चीज। उसके ऊपर से फिर बीजेपी की अपनी जो इलेक्टोरल मशीनरी है, लेकिन बेसिक ये तीन चीज ही है। Polarize, anti incumbency against Trinamool that has opened the door for Trinamool, uh, B J P, their ability to polarize and S C votes.
तीसरी क्लिप में ब्राइट विंग की इस बातचीत में Prashant Kishore को ये कहते हुए सुना जा सकता है कि अगर वोट है तो ये मोदी के नाम पर है, यदि वोट है तो ये हिंदू होने की पहचान पर है। उन्होंने कहा कि बीजेपी चुनाव जीत रही है और बंगाल में बीजेपी सरकार बना रही है। ममता के सलाहकार ने यहां तक कहा कि उनके सर्वे भी यही कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमने लोगों से बात करने और इस घटना की तह तक जाने की कोशिश की। ये वही Prashant Kishore हैं जिन्होंने दावा किया है कि अगर बंगाल चुनाव में बीजेपी सौ से ज्यादा सीटें ले आएगी तो वो पॉलिटिकल रणनीति बनाना छोड़ देंगे। उनकी इसी बात से प्रभावित होकर लिबरल गैंग के कथित निष्पक्ष पत्रकारों ने उन्हें क्लब हाउस की सीक्रेट चैट में बुलाया होगा, लेकिन Prashant Kishore की बातों ने उन्हें जोर का झटका धीरे से दे दिया और रही सही कसर चैट के लीक होने से पूरी हो गई। बीजेपी नेता लीक चैट को Twitter पर पोस्ट कर रहे हैं। अब Prashant Kishore ने ट्वीट करके बीजेपी के उन नेताओं को चैलेंज किया है कि वो पूरी चैट पोस्ट करके दिखाएं, लेकिन जब खुद Prashant Kishore को चैट के दौरान पता चला था कि ये चैट ओपन है, तो सुनिए उनका क्या रिएक्शन था।
Because people take money from both sides and then vote whoever they want to vote. It was a differentiator when some one person was distributing.
Okay, so by the way, by the way, people, people are tweeting about this Clubhouse thing, and they're saying that Prashant Kishor, along with other journalists, we had, we have declared dec-, uh, victory of Narendra Modi in West Bengal.
Is it open? Uh,
I don't know. I mean, somebody has just tweeted the, the screenshot on Twitter, tagging me and other people and saying that th-, we all have declared, uh, Narendra Modi's victory in West Bengal.
But who's done that?
Okay, then I mean,
See, the, listen, there are people in this room.
Okay.
Uh, they, uh, no, Himanshu Jain, uh, somebody else is reporting to Himanshu Jain from this room.
Himanshu Jain.
If you keep an open room, if you keep an open room for everybody to join in and listen, you can't prevent people from tweeting.
Okay, right. That is
And I, uh,
no, no, these things don't matter. Anyone can say anything, right? I mean, it doesn't make a difference.
I know,
Yeah.
So, yeah.
I know, I, I know, but they, this is often seen as evidence.
Yeah.
And one more thing I just needed to, uh, needed people to remember was that whatever you see, uh, say on Clubhouse is recorded.
सवाल यह है कि खुद Prashant Kishore या चैट में जमा हुआ पत्रकारों का झुंड खुद क्यों नहीं पूरी चैट पब्लिश कर रहा? क्या पूरी चैट का सार इन तीन चार क्लिप्स में ही है? और ये खुद भी मान चुके हैं कि बंगाल में बीजेपी जीत रही है। कुल मिला के सार यह है कि लिबरल पत्रकारों के टीएमसी के लिए दिन रात काम करने के बावजूद बंगाल में बीजेपी का माहौल है, जो बार बार टीएमसी के रणनीतिकार Prashant Kishore खुद कह रहे हैं। जितनी तारीफें खुद Prashant Kishore ने बीजेपी और मोदी की की है, इतना तो बीजेपी के खुद के लोग नहीं कर पाते। दूसरा, निष्पक्ष पत्रकारिता के नाम पर जनता को मूर्ख बनाने वाले पत्रकार उन पत्रकारों से ज्यादा खतरनाक हैं जिन्हें ये लोग खुद गोदी मीडिया कहकर प्रचारित करते हैं। ये गुप्त मीटिंग करके मोदी के खिलाफ काम करते हैं और विपक्षी पार्टियों के एजेंट बनकर रणनीति बनाते हैं, यानी देश के भले के लिए कुछ नहीं करते। अगर निष्पक्ष होते तो Prashant Kishore की तरह इस बात को स्वीकार करते कि न सिर्फ बंगाल में बल्कि देश भर में मोदी की लहर है। विपक्षी पार्टियां अपनी अल्पसंख्यक तुष्टिकरण की नीति के चलते हाशिए पर पहुंच चुकी हैं, इस बात को भी ये स्वीकार नहीं करते। बंगाल की जनता ममता की इसी तुष्टिकरण की नीति से तंग आ चुकी है। तो क्या सिर्फ मोदी के खिलाफ बोलना और लिखने वाले खुद Mamata Banerjee की गोदी में बैठे हुए हैं? और जब जिस राज्य में चुनाव होते हैं वहां ये निष्पक्ष पत्रकारिता का चोला पहनकर विपक्षी पार्टी की गोदी में बैठकर उनकी गाई लोरी अपने शब्दों में लिखते और बोलते हैं। और तीसरी बात यह है कि मोदी लोकप्रियता को नकार के ये आपस में एक दूसरे को तसल्ली देते रहते हैं। कमजोर विपक्ष की तरह ये भी कमजोर पत्रकार हैं जो जमीनी सच्चाई को ना देखते हैं, ना समझते हैं और ना ही स्वीकार करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital Tv को सब्सक्राइब करें।